हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर जिसका नाम है Neon Knowledge Hub. तो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सो, आज के वीडियो का टॉपिक है how to beautify your GitHub profile. So अब आप जो GitHub profile देख रहे हो स्क्रीन पे, वो मेरी प्रोफाइल है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे प्रोजेक्ट्स मेंशन किए हुए हैं, मुझे कौन सी टेक्नोलॉजीज़ आती है, कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है, इन सबको मेंशन किया हुआ है। तो इसके वजह से क्या होता है कि जो भी आपका जो GitHub profile viewer है, जैसे कि हम यूजुअली अपनी प्रोफाइल जो है अपने रेज्यूमे में और या फिर हम जॉब एप्लीकेशन में भी मेंशन करते हैं, तो जब कोई रिक्रूटर या फिर कोई एम्प्लॉयर इस प्रोफाइल को विजिट करता है तो वो एट अ सिंगल ग्लांस आपकी प्रोफाइल को अच्छी तरह से समझ पाता है और वो देख सकता है कि आपने कौन से लैंग्वेज में अपने पर्सनल प्रोजेक्ट्स बिल्ड किए हैं। इसलिए ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपनी GitHub profile को एक अट्रैक्टिव और आई कैचिंग बनाओ। तो इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उसके ऊपर क्लिक करना है और उसको किसी भी ब्राउज़र में ओपन करना है और जैसे जैसे मैं इस वीडियो में आपको स्टेप्स बता रहा हूँ आपको उसको फॉलो करना है। तो लिंक को ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसा यूज़र इंटरफेस मिलेगा। तो बेसिकली ये एक फॉर्म है जिसको आपको फिल करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा ऑलरेडी डेटा यहाँ पे फिल है। तो डिटेल्स में मैं टाइटल चेंज कर रहा हूँ और सब टाइटल मैं वैसे ही रख रहा हूँ और बाकी जो डिटेल्स है जैसे कि मैं काम क्या करता हूँ, मेरे प्रोजेक्ट, फिर मेरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस कौन सी आती है मुझे, जो मेरे स्किल्स है तो वो यहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ। उसके बाद फ्रंट एंड डेवलपमेंट में मुझे कौन से कौन से फ्रेमवर्क्स आते हैं, तो यहाँ पे जो जो मुझे चीज़ें आती है वो मैं एंटर कर रहा हूँ। तो और स्क्रॉल डाउन करने के बाद बैक एंड डेवलपमेंट, फिर उसके बाद मोबाइल ऐप डेवलपमेंट, फिर आप देख सकते हो कि यहाँ पे बहुत सारे सेक्शन है, A I M L, database, data visualization, DevOps, फिर back end as a service, back. तो मुझे जो जो टेक्नोलॉजीज इनमें आती है उनको मैं चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे वेरियस डोमेन्स है, टेस्टिंग, सॉफ्टवेयर और फिर बहुत सारे डोमेन्स हैं और बाकी फिर आपके सोशल हैंडल भी हो गए। तो ये सब करने के बाद आपको नीचे एक जनरेट डॉट readme बटन दिखेगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और फिर वो आपका readme फाइल क्रिएट करेगा। तो आपको इस फाइल को कॉपी करना है, कॉपी मार्कडाउन बटन के ऊपर क्लिक करके। इसके बाद आपको अपनी GitHub profile को ओपन करना है और प्रोफाइल को ओपन करने के बाद आपको रिपोजिटरी सेक्शन में जाना है। रिपोजिटरीज में आपको एक नई रिपोजिटरी क्रिएट करनी है और उसमें आप अपने जो GitHub का जो यूज़र नेम है उसी नाम से आपको नई रिपोजिटरी क्रिएट करनी है। तो नई रिपोजिटरी क्रिएट करने के बाद आपको क्विक सेटअप सेक्शन के अंदर readme dot M D जो हाइपरलिंक है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो इसके बाद आपको नीचे एडिटिंग मोड में आप देख सकते हो कि बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है और नीतीश भोसले सेवन नीतीश भोसले सेवन एक स्पेशल रिपोजिटरी है। इसकी जो readme फाइल है वो एक स्पेशल readme फाइल है जिसका कंटेंट आपके मेन प्रोफाइल के ऊपर डिस्प्ले होता है। तो इसलिए हम इसमें हमारा जो पहले कॉपी किया हुआ कंटेंट है वो पेस्ट करेंगे और कमिट चेंजेस के ऊपर क्लिक करेंगे। चेंजेस सेव होने के बाद आप देख सकते हो कि ऑलरेडी कुछ you I content screen पे डिस्प्ले हो रहा है। तो इसके बाद हम फिर से अपनी प्रोफाइल को ओपन करेंगे और अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक ब्यूटीफुल you I content आपके प्रोफाइल के ऊपर दिख रहा है, जिसमें आपकी सारी स्किल्स, आपके गिटहब के सारे जो कमिट्स है, रिपोजिटरीज है, वो एक प्रॉपर वे में डिस्प्ले हो रहा है, जो कि काफ़ी इम्प्रेसिव है और ये बहुत आई कैचिंग है। तो इस तरह से आप अपनी प्रोफाइल को इम्प्रूव कर सकते हो और रिक्रूटर्स और एम्प्लॉयर्स का अटेंशन सीक कर सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने डेवलपर्स दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।